हमारी आज की कहानी है असली हकदार। एक जंगल में बहुत से जानवर रहते थे। उन जानवरों में एक लंगूर भी था। वह बहुत आलसी और स्वार्थी था। वह आसपास के गांवों के लोगों को तंग करके भाग जाता था। जंगल के पास वाली नदी में एक कछुआ रहता था और वह कछुआ बहुत मेहनती था। एक दिन कछुए ने मधुमक्खियों के साथ काम किया। वे अपने छत्ते को छोड़कर दूसरी जगह जा रही थीं। उन्होंने कछुए को उसकी मेहनत के बदले एक थैली में शहद भरकर दे दिया। कछुआ शहद की थैली लेकर अपने घर की ओर चल दिया। उसे रास्ते में सड़क के किनारे एक सूखा पेड़ दिखाई दिया। कछुए ने सोचा, क्यों न थोड़ी सूखी लकड़ी ले लूं, घर पहुंचकर पुलाव बनाकर उसके साथ शहद खाऊंगा। उसने इधर-उधर देखा पर वहां कोई नहीं था। उसने शहद की थैली को एक ओर रख दिया। इसके बाद उसने लकड़ियां इकट्ठी की और थैली के पास वापस आ गया। कछुए ने देखा उसकी थैली को एक लंगूर लेकर बैठा है। लंगूर ने जैसे ही कछुए को देखा तो बोला, कछुए भाई, देखो आज का दिन मेरे लिए कितना अच्छा है, मुझे यह शहद की थैली मिली है। कछुआ बोला, यह शहद की थैली तो मेरी है, मैंने ही इसे यहाँ रखा था। मैं लकड़ियाँ बीनने गया था और मेरी थैली मुझे दे दो। लंगूर बोला, सड़क पर पड़ी चीज जिसे मिले वह उसकी हो जाती है। लंगूर ने उसे थोड़ा सा भी शहद नहीं दिया। कछुआ चुपचाप वहां से चला गया। अगले दिन सड़क के किनारे एक सूखे पेड़ के पास वह लंगूर बैठा था। उसकी लंबी पूंछ सड़क पर पड़ी थी। तभी कछुआ वहां आया। उसने सड़क पर पड़ी लंगूर की पूंछ को अपने दांतों से काटना शुरू कर दिया। लंगूर दर्द से चिल्ला पड़ा, अरे मेरी पूंछ छोड़ो। कछुए ने लंगूर की पूंछ अपने पैरों के नीचे दबा दी। कछुआ प्रसन्न होकर कहने लगा, पूंछ तो सड़क पर पड़ी थी, सड़क की चीज किसकी, जिसको मिले उसकी। लंगूर बोला, ऐसे कैसे तुम्हारी? जैसे मेरी शहद की थैली तुम्हारी हो गई थी, वैसे ही अब तुम्हारी पूंछ मेरी हो गई है। कछुए ने जवाब दिया।
उनका यह झगड़ा जंगल की अदालत में पहुंचा। न्याय मंत्री न्यालू चीते ने दोनों की बातें सुनी। पूरी बात सुनकर उन्होंने लंगूर से पूछा, सड़क पर पड़ी हुई चीज़ तुम्हारी कैसे हो गई? और शहद की थैली कहाँ है? उसे कछुए को लौटा दो। लंगूर ने अपना पेट दिखाते हुए कहा, शहद तो मैं सारा खा गया। मंत्री न्यालू ने कहा तो ठीक है, सड़क पर पड़ी पूंछ काटकर कछुए को दे दी जाए। पूंछ कट जाने के डर से लंगूर ने सबको सच्ची बात बताई। उसने बताया, मैंने अभी तक शहद नहीं खाया है। मैं घर जाकर शहद की थैली लाकर कछुए को दे देता हूँ। उसका सही हकदार यह कछुआ ही है। इस तरह लंगूर को अपनी गलती का सबक मिल गया।